दोस्तों, आज है 5 सितंबर 2023 और 5 सितंबर को हम मनाते हैं teachers day के रूप में। लेकिन क्या आप सबको पता है कि teachers day क्यों मनाया जाता है और किस महान व्यक्तित्व का संबंध है teachers day के साथ? जानेंगे इन सभी बातों को आज इस वीडियो में। वीडियो में लास्ट तक जरूर बने रहें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक एंड शेयर जरूर करिएगा। दोस्तों, आप सबने Dr Sarvepalli Radhakrishnan का नाम जरूर सुना होगा। आज इनका जन्मदिन है और इनके जन्मदिन को ही हम मनाते हैं teachers day के रूप में। दोस्तों, Dr Sarvepalli Radhakrishnan एक महान अध्यापक, दार्शनिक और राजनीतिक व्यक्तित्व थे। उनका एक फेमस कोट यहाँ पे बोलना चाहूँगा, अनुभव वासन में विद्या फलम, यानी कि ज्ञान और विद्या हमें अनुभव प्रदान करती है, जो कि ये बताता है शिक्षा केवल आपको ज्ञान नहीं प्रदान करती बल्कि आत्म साक्षात्कार भी कराती है। आप खुद को गहराई से जान पाते हैं शिक्षा के माध्यम से। लेकिन दोस्तों, आज इस वीडियो में हम यहाँ पे फिलॉसफी की बातें नहीं करने वाले हैं। आज हम जानेंगे Dr Sarvepalli Radhakrishnan के बारे में कुछ रोचक तथ्य। वीडियो में लास्ट तक जरूर बने रहिएगा क्योंकि वीडियो के अंत में आपको पता चलेगा कि teachers day 5 सितंबर को ही क्यों चुना गया। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं इनके जन्म के बारे में। Dr Sarvepalli Radhakrishnan का जन्म तमिलनाडु के तिरुतनी ग्राम में होता है 5 सितंबर 1888 को। इनका परिवार एक गरीब परिवार होता है और ये अपने परिवार में दूसरी संतान के रूप में जन्म लेते हैं। दोस्तों, इनके पिता का नाम सर्वपल्ली वीरास्वामी और माता का नाम सीतम्मा था। बहुत कम लोग जानते हैं कि भारत के पूर्व cricketer VVS Laxman Dr Sarvepalli Radhakrishnan के पर पोते हैं। क्या आपको ये पता था? कमेंट में जरूर बताएं। और अब यहाँ पे हम बात कर लेते हैं इनकी शिक्षा के बारे में। दोस्तों, Dr Sarvepalli Radhakrishnan की स्कूली शिक्षा एक क्रिश्चियन स्कूल में कराई जाती है। हालांकि इनके पिताजी पुराने ख्यालों के आदमी होते हैं और उनके अंदर धार्मिक भावनाएं होती हैं, लेकिन फिर भी इन्होंने अपने बच्चे को क्रिश्चियन स्कूल में दाखिला दिलाया क्योंकि वो अपने बच्चे को मॉडर्न एजुकेशन दिलाना चाहते थे। दोस्तों, 1896 से लेकर 1900 तक इनकी स्कूली शिक्षा होती है। उसके बाद 1900 से लेकर 1904 तक वेल्लूर में शिक्षा दिलाई जाती है और उसके बाद इनका एडमिशन मद्रास क्रिश्चियन कॉलेज में कराया जाता है। और यहाँ पर 18 साल की आयु में उन्होंने दर्शन शास्त्र में मास्टर डिग्री पूरी की और एक प्रोफेसर बन गए। और अब यहाँ पे हम Dr Sarvepalli Radhakrishnan को एक अध्यापक के रूप में समझते हैं। दोस्तों, 1936 में ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में Dr Sarvepalli Radhakrishnan को पूर्वी देशों के धर्मों, वहाँ के एथिक्स और जो फिलॉसफी है उसके प्रोफेसर के रूप में नियुक्त किया जाता है, जो कि अपने आप में गौरवशाली है। दोस्तों, Dr Sarvepalli Radhakrishnan ने अपने अध्ययन और अध्यापन से यह निष्कर्ष निकाला कि जो भारतीय संस्कृति है वह धर्म, ज्ञान और सत्य पर आधारित है। भारतीय संस्कृति प्राणी जीवन को सत्यता का संदेश देती है, उसका एक सही मार्गदर्शन करती है। इन्होंने अपनी निष्कर्ष की बातें अपनी कुछ फेमस बुक्स में रखी हैं, जैसे कि the philosophy of Upanishad, Eastern and West some reflection and idealistic view of life. दोस्तों, Doctor Sarvepalli Radhakrishnan को भारत और पश्चिम देशों के बीच एक ब्रिज मेकर के रूप में जाना जाता है, और ऐसा इसलिए क्योंकि उनका राजनीतिक जीवन भी बहुत अच्छा था। मैं आपको बता दूं कि 1946 में वो संविधान सभा के लिए चुने जाते हैं और उसके बाद यूनेस्को और मॉस्को में एक राजदूत के रूप में कार्यभार संभालते हैं। मॉस्को में जब राजदूत का वो कार्यभार संभाल रहे थे तो इनके कार्यकाल में रशिया और इंडिया के बीच जो रिश्ते हैं उसमें प्रगाढ़ता आई। उसके बाद वह उन्नीस सौ बावन में स्वतंत्र भारत के पहले उपराष्ट्रपति चुने जाते हैं और फिर उन्नीस सौ बासठ में वो भारत के दूसरे राष्ट्रपति चुने जाते हैं। एक राष्ट्रपति के रूप में उनकी एक इंपॉर्टेंट बात आप सबको बताना चाहूंगा कि राष्ट्रपति के रूप में उनकी जो सैलरी थी वो 10,000 पर मंथ थी, लेकिन फिर भी उन्होंने 10,000 में से सिर्फ ढाई हजार रुपए लेना ही पसंद किया, बाकी के पैसे को प्रधानमंत्री राहत कोष में जमा करवाया, जो कि उनकी नैतिकता और राष्ट्र के प्रति उनकी भावना को प्रदर्शित करती है। और अब यहाँ पे हम बात करते हैं कुछ महत्वपूर्ण पुरस्कारों की जिनसे उनको सम्मानित किया गया। दोस्तों, उन्नीस सौ चौवन में उनको भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मान यानी कि भारत रत्न से सम्मानित किया गया था। इसके बाद इनको साहित्य अकेडमी फेलोशिप का भी सम्मान दिया जाता है। साहित्य अकेडमी फेलोशिप पुरस्कार पाने वाले वो पहले व्यक्ति बनते हैं। और अब यहाँ पे बात करते हैं कि 5 सितंबर को teachers day के रूप में क्यों चुना गया। दोस्तों, Dr Sarvepalli Radhakrishnan जब भारत के दूसरे राष्ट्रपति के रूप में काम कर रहे थे तो उनके कुछ प्रिय छात्रों ने उनके जन्मदिवस के मौके पर उनसे संपर्क किया और उन्होंने इच्छा जाहिर की कि सर, हम आपका बर्थडे बहुत ही स्पेशल तरीके से मनाना चाहते हैं। लेकिन Dr Sarvepalli Radhakrishnan तो एक बहुत ही शालीन व्यक्तित्व थे। उन्होंने अपने छात्रों से बोला कि बेटा, अगर मेरे जन्मदिवस को एक शिक्षक दिवस के रूप में मनाया जाए तो मैं कहीं ज्यादा गौरवशाली महसूस करूंगा। और तब से इस महान व्यक्तित्व के जन्मदिवस को teachers day के रूप में मनाया जाने लगा। दोस्तों, 17 अप्रैल 1975 को खराब स्वास्थ्य के कारण इस महान व्यक्तित्व का निधन हो जाता है, लेकिन फिर भी हम इन्हें teachers day के रूप में याद करते रहेंगे। इस स्पेशल मौके पे आप भी अपने गुरुजन के पास जाएं, अपने प्रिय गुरुजन जो हैं उनसे मिलें, उनसे आशीर्वाद लें और ज़िंदगी में तरक्की करने के लिए गाइडेंस प्राप्त करें। दोस्तों, चलते चलते मैं आपसे दो क्वेश्चन पूछूंगा। पहला ये है कि वर्ल्ड लिटरेसी डे किस डेट को मनाया जाता है और वर्ल्ड teachers day किस दिन मनाया जाता है। भाई, अपने जवाब कमेंट में जरूर दें। I hope video आपको अच्छी लगी होगी। ऐसी वीडियोज पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। Thank you very much.